फिलाल मैं मौझूद हूँ राजस्थान के सवाई मादोपुर में और यहाँ पर आज मैं आपको दर्शन कराने वाला हूँ एक खास स्थान के जो कहलाता है काला गोरा भैरवजी का मंदिर हमारे देश में भहरवजी के अनेक मंदिर है काले भहरवजी के मंदिर है साथ ही गोरे भहरवजी के मंदिर है लेकिन काले गोरे दौनों भहरवजी के एक साथ मंदिर जो है वो बहुत कम है और उनमें से ही एक मंदिर है ये वाला काला गोरा भहरवजी का मंदिर जो इस्तित ह सवाई मादोपूर में और इसकी खास बात यह है कि यह है तंत्र मंत्र की जो क्रिया होती है उसके लिए बहुत प्रसिद्ध मंदिर है जी हाँ जो सबसे बड़ा मंदिर है तंत्र मंत्र के लिए वो है गोवा हटी वाला कमाख्या देवी का मंदिर लेकिन इसके बाद में जो दूसरे नमबर का मंदिर जो तंत्र विद्या के लिए प्रसिद्ध है वो है सवाई मादोपुर का काला गोरा भैरवजी का मंदिर और आज इसी मंदिर के दर्शन करने मैं आ गया हूँ यहाँ पर मेरे साथ में आए हैं प्रदीव भाईया कराता उन से मुलाकात तो चलिए अब आपको करवाते हैं यहां के सभी इस्थानों के दर्शन एक एक करके तो वहाँ सामने है भैरू दर्वाजा और भैरू दर्वाजा से जस्ट पहले आप देखिए यहां पर यह जो इस्थान है जहां पर रोड़ दो हिस्तों में बट रही है यह कहलाता है शेत् शेत्रपाल जी का इसके पास में आप देख सकते हैं यह पैट्रोल पंप शेत्रपाल जी के दर्शन हो चुके हैं अब जाके दर्शन करते हैं सबसे पहले काला गोरा भैरव जी मंदिर के और उसके बाद मैं आपको दर्शन कराऊंगा यहां पर एक और मंदिर जो है रादा यह देखिए, यहां भी देख सकते हैं आप उपर बनीवी इस दिवार को, जो किले की दिवार जैसी ही है, सवाय मादोपुर में जो रन थंब और सेंचुरी है, उसकी जो शान है, टाइगर, आप देख सकते हैं, उसका भी चित्रन किया गया इस बहरू पोल के उपर, यू तो सवाय मादोपुर में कई बार आ चुका हूँ, लेकिन सच कहना चाऊँगा, मुझे इस मंदिर के बारे में पता ही नहीं था, तो आज इस मंदिर के दर्शन करने का स्वभाग ये मिला है, बहुत अच्छा लग रहा है, आ गए हैं हम भैरू पोल तक, और यह देखिए, जो बड़ा है यह है, देख सकते हैं आप, कई मंदिला है, यह है मंदिर पाहडी के बिलकुल नीचे इस्थित है, सामने दिखाई दे रहा है यहां का बहरो पोल, प्रवेश द्वार पे बने हैं यह दो हाथी और यहीं से हमें करना होगा प्रवेश, देवी मा की मुर्तिया है, इस तरफ है यह सीडियां, इन से जाना होगा हमें उपर, है ना कितना बड़ा मंदिर, अभी उपर तक जाना है हमें, सीडियों से थोड़ा उपर आते ही, लेफ्टन साइड में है मा भवानी का मंदिर, यह देखिए नीचे यह वाला जो भाग है, अच्छे से अभी आपको दर्शन कराता हूँ, इस तरफ है बारा दरी, बारा जोतिरलिंग, यह जी हाँ, बारा जोतिरलिंगों के प्रतीक है, यह देखिया, इन बारा जोतिरलिंगों के प्रतीक के पास में यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर यह प्रतिमा, सिंदूर से सुशोवित, जै बजरंग और यहां पे हैं अनीक शिवलिंग देख सकते हैं आप हर शिवलिंग के आगे नंदी भगत होते हैं तो यहां भी है तो माता के जो नव दुर्गा सुरूप है वो यहां पे विराजित हैं देख सकते हैं आप यहां आप देख सकते हैं शेर को जो की माता का वाहन है और महादेव जी का जो वाहन है नंदी जिसे मारवडी में नांदिया कहा गया है इनको एक साथ यहां पर यह जो रास्ता है यह लेके जाता है गुपतेश्वर महादेव की तरफ और उसके लिए हमें यहां सीडियां जो है इनसे नीचे आना होता है और यह रहे महादेव जी जो कहलाते हैं गुपतेश्वर महादेव रोशनी यहां पर नहीं है प्रकाश नहीं है इसलिए फोन से ही हमें रोशनी करनी पड़ रही है ताकि आप दर्शन कर सके गुपतेश्वर महादेव के जै हो महादेव जी की महादेव जी के साथ में इनका होना जरूरी है लीजिए सीडियों से वापस आ गए हम उपर इसे कहा जाता है यहां का अमरित हुआ यह देखिए चली अब चड़नी होगी हमें सीडियां और चलते हैं उपर तो अब हम आप पहुंचे हैं ताला गोरा बहराव मंदिर जी की विशेश छत्री तक जो कहलाती है है तीनखंब की छत्री वैसे तो इसके अंदर च्यार खंबेAH है लेकिन जो एक खंबा है वह अधर है यानि कि वह धर्ति पर नहीं टिका उओ है चली आपको दिखाता हूं कौन सा है खंबा तीन खंब की छत्री है का पहला खंब अम्हाफ है司 दूसरा खंब जो है यह धर्दी पर टिका हुआ नहीं है देख सकते हैं आप यह हवा में ही है अधर ही है यह देखें देख रहें आप तो यह है तीन खंबों की छतरी इस तरफ वाला जो है यह कहलाता है भाग नौबत खाना यह उस तरफ भावानी मा के मंदिर में जाने का मार्ग जहांपे पर महादेव का देखा था रावत भाटा में तो वैसा ही है ये शिवलिंग जै बोलेनात आदी गनेज जी के विशाल प्रतिमा है गेट से बिल्कुल पहले यहां लेफ्ट एंड साइड में विराजित हैं प्रविष्ट होते हैं काला गोरा भहरव जी के मुख्य मंदिर के अंदर जिसका प्रविष्ट द्वार है बिल्कुल सामने यहां पे है गनेश जी यहां पे है हनुमान जी अब चड़नी होगी थोड़ी सीडियां और यह देखिए यह पहाड है उसी के अंदर यह गुफा बनी हुई है वहीं पर यह मंदिर इस्थित है इतनी सीडियां चड़के हम उपर आए हैं और अब शाम हो गई है इसलिए रोश्नी थोड़ी कम हो गई है यह देखिए अंदर का भाग जो है वो ऐसा है तो यहाँ देख सकते हैं आप ब्रह्मा जी द्वारा जो श्रश्टी निर्मान का नक्षा बनाये गया था काल चक्र कहलाता है यह है यह है उसका प्रती रूप है यह देखिए तो सबसे पहले दर्शन कीजिए गोरे भहरवजी के एकदम सामने आप दर्शन कर रहे हैं सिंदूर से सुशोबित है और काले भहरवजी के लिए हम यह जाना होगा उस तरफ वहाँ दर्शन करेंगे हम इस तरफ से जाके यह देखिए यहाँ विराजित है काले भहरवजी और वहाँ पर जल रही है अखंड जियोत यह देगी तो काला गोरा भहरवजी मंदिर के दर्शन कर ली है अब आपको दिखाता हूँ यहाँ का जो एक धूने का इस्थान है वह है और साथ ही आपको दिखाता हूँ यहाँ जो गूजरी की छत्री है एक अनोकी छत्री जो बनी हुई है एक पिलर के उपर आईए वो यहाँ से आप देख सकते हैं धूने का इस्थान बाबाजी की धूनी जो है वो इस्थान यह है यहाँ इस पिलर के उपर बताया गया है मंदिर का नक्शा जैसे कि यह मुख्य द्वार हो गया और एक के उपर एक मंजिल पर आते हैं यूँ और इस तरफ देखिए आप यहाँ नौ मंजिला मंदिर यह कहलाता है क्योंकि बाकी की चार मंजिले जो है वो पाड़ी पर उपर है तो यहाँ पे जो मेला होता है वह है कौन से महीने में आयोजित होता है जन्वरी के अंदर यानि अभी होने ही वाला है या हो चुका है अभी होगा हम थोड़ा जल्दी आ गए इस प्रसिद काला गोरा बहरो मंदिर का निर्मान जो करवाया था वो करवाया था 1763 के अंदर तातकालीन महराजा मादो सिंग्जी प्रथम उन्होंने और उसके बाद में यहाँ पर अनेक जो तंतर साधना के महारती है उन्होंने आकर तंतर साधना की और धीरे धीरे इस मंदिर की ख्याती जो है वो बढ़ती चली गई कामाख्या देवी का मंदिर जो है तंतर साधना के लिए पूरी दुनिया के अंदर पूरे विश्व में नंबर वन है और उसके बाद में दूसरा इस्थान प्राप्त है सवाई मादोपुर के इस काला गोरा भैरवजी के मंदिर को कहा जाता है कि यहां के जो प्रतापी राजा थे राजा हमीर रन्थमबोर जिनके नाम से जाना जाता है हटी हमीर कहा जाता था तो राजा हमीर ने भी यहाँ पर अपनी साधना की थी और कहा जाता है कि उन्होंने यहाँ पर दो बार अपना सिर काट कर अर्पित किया था और वो पत्थर का हो गया था ऐसा मुझे यहाँ आने पर पता चला है प्राचीन काल में जैपुर दर्बार द्वारा यहां पर समस्त व्यवस्ताइं की जाती थी लेकिन उसके बाद में जब रियासते चली गई वो जमाना बीद गया उसके बाद में यहां पर अविस्थाओं का दौर शुरू हो गया था क्योंकि राजपरिवार जो था उसका वह संथंबोर के नीचे जोगी मेहर है हां जी वहां से हम लोग निकले वे हैं और यह जहां पर हम लोग खड़े हैं यह अपने आप में पूरे हिंदूस्तान का से यूर्सिटी के नाम से गया है और उत्तरी भारत के बारत में जो पूरी हा कामक्या का मंदिर है यहां है सब्सक्राइब तांत्रिक जिसे मंदिर के दर्जा दिया गया है यहां गुरुगौराक्षिनाथ जुनाथ पंद्र का है उन्होंने यहां बड़ी क्लास से चल थी और मेरे पीछे जो आप लोग गुफाई देख रहे हैं यहां चुकि रंतंबोर अभ्यान कई पाटन लोग ज जांटे यहां बाटने है आप मारे सलड़ पार बड़ में जुला द्यूंक तो परते हैं वहां प्रीवारे सब्सक्राइब का दिख्शे करिया थे जोलंने जो इनी तो आख पालवानार मों आतर लेक्पूर को नहीं कुर्ण हो दो पाननाथ बात में और भालने 25 रहें हमारे अन्समाज के पर देखें बच्चों को पालली पर मात् pressed नहीं पर सुछ समाज लोगा हमारे स्षमार कोव सब्सक्कार के बाल भल्य होगा नहीं आठेशिक रहा शंतलाकी हमारे देखें तो महा काली ना नहीं भेल इन को पडिखा लगता है, बख्रावाणी के ना को तो इनको ना भूग्ले लिख्यादान से जब जैए तो जैए तुट शूंड अपनी एई उपने अपने अपने उपने अपने आपने जाते जुग ने अपने अपने जो रहा है इसने पूरी सेना पूर आख्रमन किया था इसलिए बने आपको जाएं देखे थे द्वार पेरियों कि रोगडिये थे उससे प्राइश्चित करवाया था कि जितने भी मंदिर तोड़े हैं जहां जहां से आप आये हो उन सब की आदम ने बनाऊ इसलिए हर कदम करम पे आपको मिले सारे मंदिरों पे दुनियावर के अर्ory हो दो क्यों सीर घंब करता है तो नइसे कही ऑन स कनदी करतें हैं पुलाते हैं कि यहां पर भोग लगते हैं और तामसिक है तो नहीं तंतन विदिविदान से भोग लगता है इस मंदिर का निर्मान जहां तक मुझे ग्यात हुआ है कि मादो सिंग जी प्रथम उन्होंने करवाया था आप बिल्कु सही कहा है इस मंदिर का जन्दार रुमान तरवाया था नीचे जाएंगे तो रावन ने भी यहां सिर काटा था नीचे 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 रावन के इस ताम प्रकांड दिद्वान हो तो यह क्ला से लगते थी बूद्बड़ी उनर्चे थी तो राव श्वाय मादु सिंग थे उनके पेले तो राव को बास साया नीचे प्रकांड बाचे था इस था रजी बहुत ज़ा ज़्यादार नीचे भी अर आज भी हम लोग का आप ऋ देखेंगे हम वहारी मैलाय का पुचारी है जो नीचे एक विट ता नीचे यहां पाले बहुत ज् उन पुजाणियों की महिलाएं उपर इंटी दी और हम लोग नौरात्रों में हमारे किसी भी परिवार में हमारे 50-60 परिवार है पुजाणि परिवार उनकी सब्जियां छुकती नहीं है हम चक्ति रूती खाते हैं दाड़ी नहीं बनाते हैं हमारे कई सारे बेन है वो इस ता करें सवय मातवपूर जिला मुक्यले से मात तीन किलोमेटर दूर रेलो इश्चेशन के पासा रंतंबोर की पहाड़ी उपर इस तान है नो मंजिला है और नो ग्रों का प्रतीक है ये काल चक्र है कितना पानी है कितने में हम लोग है नेभी देवतार सारे जीवतन को बोगत पांच मंजिला गोरा भहरावजी का मंदिर जो है उसके दर्शन आपने कर ली है इस मंदिर के साथ ही ओपर की तरफ पहाड़ी के ऊपर बने व Poke ऊण चीला मंदिर और यह देखिए आप कितना बड़ा शिवलिंग है प्रदी भहिया के पास में ही आप देख सकते हैं यहाँ पर उस हिस्से में हम थोड़ी दिर पहले थे वह वाला जो है मंदिर वो राधा कृशन जी का मंदिर है जहां हम थोड़ी दिर बाद जाएंगे यह है राधा कृशन कि राधा जी के दर्शन किये जाएं चलिए यहां भी दो हातियों के बीच में बना हुआ है यह द्वार और वहां आगे आप देख सकते हैं राधा कृशन जी के विग्रह हैं इस द्वार से हम अंदर दाखिल हुए हैं प्रविश्ट हुए हैं और आंतरिक भाग जो है ऐसा दाखिल है मंदिर का आप देख सकते हैं तो बीजे करते हैं दर्शन राधा कृशन जी के जूले पर विराजिद हैं तीन चार कृटेस उपती नहीं है यह पाड़ी बदा यह यह जमना यह सरपती तीन गुंडी यह पर प्रशिद्ध काला गोरा भैरवजी मंदिर के दर्श न है और आशा करता हूं इस मंदिर के दर्शन करके आपका मनभी प्रसंद होगा अगर आपको फंड़ पसंद आया है तो आप जानते हैं आपको नेर नेर वंस के साथ में साथ में कमेंट करके पहुँचाने है आपके विशार मुझे तक इस व्लोग के तुरू जो पहली व पर इसे सर्च कीजिए कनेक्ट हो जाईए मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जाते जाते आपसे इतना है कि यत्र तत्र सरवत्र गूंते रहिए गुमाते रहिए लाइफ में हमेशा मुस्कुराते रहिए जैहो काला गोरा भैरवजी की